हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल UK tutorial में। आज हम लोग जानेंगे दोस्तों पाश्चात्य राजनीतिक विचारक प्लेटो जी के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो प्लेटो का अगर जन्म देखें दोस्तों तो चार सौ अट्ठाईस ईस्वी पूर्व में हुआ था और इनकी मृत्यु तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में। तो आप ये डेट को याद रखिएगा दोस्तों, कभी-कभी प्रश्न बन जाते हैं। प्लेटो प्राचीन यूनानी राजनीतिक दार्शनिक हैं, जिसे प्राचीन राजनीतिक दर्शन का पिता कहा जाता है। तो प्राचीन जो राजनीतिक दर्शन है उसका पिता प्लेटो को कहा जाता है। वहीं हम लोग बोलते हैं राजनीतिक विज्ञान का पिता किसे मानते हैं, तो अरस्तु को मानते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, प्लेटो का जो जन्म था चार सौ अट्ठाईस ईसा पूर्व में एथेंस में हुआ था। एथेंस जो है दोस्तों यूनान में है। इसका वास्तविक नाम एरिस्टोक्लीज था। प्लेटो की उपाधि सुकरात ने दी थी और इसका जो वास्तविक नाम था एरिस्टोक्लीज था, लेकिन इसको प्लेटो का के संबोधित सुकरात ने किया, वही उन्होंने उपाधि दी और तब से लोग प्लेटो के नाम से जानते हैं। प्लेटो का सबसे महत्वपूर्ण रचना द रिपब्लिक है। इसके अतिरिक्त प्लेटो ने द स्टेटमेंट, द लॉज नामक ग्रंथ लिखे, जो आदर्श राज्य के बजाय व्यवहारिक राज्य की व्याख्या करते हैं। प्लेटो ने आदर्श राज्य की जनसंख्या जो है वो पाँच हज़ार चालीस है। तो इसको याद करने के लिए दोस्तों आप लोग पचास चालीस याद रखिएगा। तो ऐसे क्या होता है कि याद भी रहेगा, भूलिएगा भी नहीं कि पचास चालीस इसकी संख्या। प्लेटो के अध्ययन पद्धति जो है दार्शनिक या निगमनात्मक है। इसका अध्ययन पद्धति भी थोड़ा दिमाग में रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न आते हैं कि दार्शनिक या निगमात्मक पद्धति। प्लेटो ने राजनीतिक शास्त्र को नैतिकता का एक भाग माना है। निगमनात्मक पद्धति जो होता है दोस्तों वो सामान्य से विशिष्ट की ओर या समष्टि से व्यष्टि की ओर निष्कर्ष निकालता है। मतलब पहले आसान से हम लोग कठिन की ओर प्रवेश करते हैं। अगला है दोस्तों कि अगनात्मक पद्धति। अगनात्मक पद्धति जो होता है विशिष्ट से समिष्ट की ओर निष्कर्ष निकालता है। ये देखें तो स्टेटमेंट, स्टेटमेंट में सर्वोत्तम संभावित राज्य का उल्लेख है। ये भी प्रश्न पूछता है कि द स्टेटमेंट रचना में किसकी उल्लेख है, तो यहाँ पर है सर्वोत्तम संभावित राज्य का उल्लेख है। लॉज में अपूर्ण मनुष्य के बीच आदर्श शासन प्रणाली स्थापित करना संभव नहीं है। प्लेटो ने द स्टेटमेंट में विधि के शासन की बात करता है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दें, जो स्टेटमेंट रचना है उसमें कहता है कि शासन जो होगा वो विधि युक्त होगा, कानून युक्त होगा। प्लेटो के अनुसार यूनानी नगर राज्यों में दो प्रकार के नगर राज पाए जाते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों इनकी रचनाएं। तो प्लेटो के सभी ग्रंथ संवाद शैली में लिखी गई है। ये भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि इसकी जितनी भी रचना है संवाद शैली में है। चलिए इनकी रचनाएं को देख लेते हैं। तो इनकी रचना है the Republic, the Statesman, the Law, Meno, the Symposium, इसका बाद फेडो, इसके बाद सुकरातो डायलॉग्स, ओपोलॉजी, इसके बाद टीमियस, इसके बाद गर्जियस।
तो ये इसकी रचनाएँ हैं दोस्तों, इसको देख लीजिएगा अच्छे से। प्लेटो की चिंतन पत्ती। प्लेटो ने अपनी अध्ययन पत्ती में द्वंद्वात्मक पत्ती, विश्लेषणात्मक पत्ती, निगमनात्मक पत्ती के साथ कुछ अंशों में ऐतिहासिक पत्ती का भी प्रयोग किया है। तो इनका जो अध्ययन पत्ती में देख सकते हैं द्वंद्वात्मक, विश्लेषणात्मक, निगमनात्मक और ऐतिहासिक। प्लेटो ने एकेडमी नामक एक शैक्षिक संस्था की स्थापना तीन सौ छियासी ईस्वी पूर्व में किया, जिसे यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव प्राप्त है। तो पूछेगा कि यूरोप मतलब जो एकेडमी नामक संस्था किसने स्थापित किया था, तो प्लेटो ने किया था, जो यूरोप के प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव भी प्राप्त है, ये तीन सौ छियासी ईस्वी पूर्व में। आगे देखें दोस्तों, तो एकेडमी में जो प्रवेश होता था तो अंग्रेजी प्रवेश के लिए गणित का ज्ञान होना आवश्यक था। प्लेटो जो थे वो सुकरात का शिष्य थे। वह सुकरात के इस विचार से अत्यधिक प्रभावित था कि सद्गुण ही ज्ञान है। प्लेटो के अनुसार विचार जो है ही समूचे संसार का मूल तत्व है, यह भौतिक दुनिया के विचारों की छाया मात्र है, इसलिए यह अर्थात विश्व के विचार की परछाई है। इसलिए उन्होंने बताया जो विश्व है वह विचारों की परछाई है। उनके अनुसार विश्व के दो प्रकार हैं, एक विचारों की दुनिया है और एक है भौतिक व वास्तविक दुनिया। तो यहाँ पर अपना जो विचार कैसा चाहते हैं, वो विचारों की दुनिया, एक भौतिक दुनिया जो दिखाई आपको देता है वो दुनिया। तत्कालीन यूनानी युग में सत्य के संबंध में दो प्रकार के विचार प्रचलित हैं। पहला विचार अगर देखें दोस्तों तो हेराक्लिस के अनुसार यह विश्व निरंतर परिवर्तनशील है। तो हेराक्लिटिस के अनुसार कहते हैं कि विश्व जो है निरंतर परिवर्तनशील है। और दूसरा जो था पैरामेडिस के अनुसार सत्य सदैव स्थायी और अपरिवर्तनशील है। यहाँ पर एक बोलता है कि निरंतर परिवर्तनशील है जो हेराक्लिटिस बोलते हैं, और ये पैरामेडिस बोलते हैं कि सत्य सदैव स्थायी और अपरिवर्तनशील होती है। दो विचार उस समय प्रचलित थे। आगे देखते हैं प्लेटो ने उपरोक्त दोनों विचारों के बीच सामंजस्य यानी होता है सामंजस्य स्थापित करना यानी समतुलता स्थापित करना। उनके अनुसार सत्य स्थायी होती है परंतु उसकी परछाई सदैव परिवर्तित होती रहती है। तो उन्होंने बोला कि सत्य अस्थायी है लेकिन उसकी परछाई बदलती रहती है। प्लेटो के चिंतन का मूल उद्देश्य था कि एक आदर्श राज्य का निर्माण था, न कि तत्कालीन एथेंस और स्पार्टा जैसे राज्यों का अध्ययन करना। प्लेटो के अनुसार विचार तत्व होते हैं और सभी चीज़ों के सार होते हैं तथा विचार चीज़ों के प्रतिबिंब होते हैं। प्लेटो का व्यक्ति के संबंध में विचार। प्लेटो जो थे ग्रीक यूनानी विचारक था। प्लेटो के अनुसार आत्मा ही व्यक्ति की पहचान है तथा हर आत्मा में तीन प्रकार के गुण पाए जाते हैं। ये कौन कौन से तीन गुण हैं? तो विवेक, साहस और तृष्णा, ये तीनों गुण होते हैं।
आत्मा के इन तीनों गुण में समाज के तीन वर्गों का निर्माण हुआ है। जिसके पास विवेक है तो विवेक की प्रधानता वाले साहस यानी हो गए दार्शनिक राजा। इसके बाद देखिए दोस्तों, अगला हो जाएगा साहस की प्रधानता वाले सैनिक। जो साहस रखते हैं वो सैनिक बनेंगे और विवेक वाले शासक बनेंगे और तृष्णा की प्रधानता रखने वाले उत्पादक बनेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसको जो तीन जो वर्ग था तीनों को बांट दिया है, जो विवेक के आधार पर बटे हुए हैं। प्लेटो का प्रसिद्ध कथन है कि राज्य व्यक्ति का बृहद रूप है। तो इसको भी याद रखिएगा दोस्तों, ये स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा पूछता है कि राज्य जो है व्यक्ति का बृहद रूप है। किसने दिया? तो प्लेटो ने। प्लेटो राज्य या समाज में अंतर नहीं करता, वह इन तीनों वर्गों का समूह मानता है। तो देखें तो प्लेटो जो है राज्य और समाज में अंतर नहीं करते हुए सभी वर्गों का समूह मानता है। प्लेटो के अनुसार प्रत्येक वर्ग में अपनी आत्मा के गुण के अनुसार ही कार्य करना चाहिए। यह प्लेटो की न्याय सिद्धांत है। मतलब जिसमें जैसा गुण है वही करेगा, जैसे शासक वो शासक करेगा और जो साहस है वो सैनिक बनेगा और जो तृष्णा है वो उत्पादन का कार्य करेगा। इसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों कि इन वर्गों के निर्धारण के लिए प्लेटो ने शिक्षा व्यवस्था को बात करता है। प्लेटो के पूर्व दर्शन में शासन व्यवस्था को कला माना है और उन्होंने इसे पूर्व के दर्शन में उन्होंने शासन व्यवस्था को एक कला माना है। राजा को सामाजिकता के से दूर कर तथा उसे सांसारिक जगत से दूर कर साम्यवाद की स्थापना का प्रयास किया गया है। शिक्षा एवं साम्यवाद द्वारा स्थापित राज्य न्यायपूर्ण राज्य होगा। प्लेटो के अनुसार कोई धोबी, मोची, नाई राजा नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कोई धोबी, मोची, नाई राजा नहीं हो सकता है और राज्य जो शासक होगा वो शिक्षा एवं साम्यवाद पर आधारित होगा, जो न्यायपूर्ण राज्य होगा। आगे देखते हैं दोस्तों, प्लेटो का राज्य का विचार, राज्य की प्रकृति। प्लेटो ने द रिपब्लिक में आदर्श राज्य की व्याख्या करता है जिसकी वास्तविकता राज्य की नहीं। तो यहाँ पर देखें तो एक आदर्श राज्य की व्याख्या करता है, किसी वास्तविक राज्य की नहीं। उनके अनुसार राज्य का निर्माण ओक के वृक्ष से नहीं बल्कि व्यक्ति के चरित्र से होता है। तो ये भी स्टेटमेंट को याद रखिएगा, ये भी प्रश्न बनता है दोस्तों कि जो राज्य का निर्माण किसी ओक के वृक्ष से नहीं बल्कि व्यक्ति के चरित्र से होता है। राज्य की प्रकृति आंगिक, जैविक एवं स्वायी है। प्लेटो ने व्यक्ति की अपेक्षा राज्य को प्राथमिकता दी है। रिपब्लिक के प्रधान पात्र यानी पोलीमार्कस तथा एंडीमेटस और ग्लोकोन हैं। तो रिपब्लिक के जो प्रधान पात्र हैं तीनों हैं दोस्तों, तो इसको देख लीजिएगा। राज्य की उत्पत्ति, इनके राज्य की उत्पत्ति में इनकी क्या विचारधारा है? तो राज्य एक प्राकृतिक संस्था है, यह विकास का परिणाम है, यह स्वाभाविक संस्था है। तो यहाँ पर देखिए तो तीन चीज़, राज्य एक प्राकृतिक संस्था है, विकास का परिणाम है और स्वाभाविक संस्था है। प्लेटो के अनुसार राज्य नैतिक है।
प्लेटो के राज्य में विधि और दंड को कोई स्थान प्राप्त नहीं है। यहाँ पर देखें तो विधि और दंड का कोई स्थान प्राप्त नहीं है। प्लेटो का राज्य जो है वो नैतिक है। नैतिक इसलिए है क्योंकि वह एक दार्शनिक राजा शासित होता है। यहाँ पर देखें जो दार्शनिक राजा द्वारा शासित होता है इसलिए वह नैतिक है, जो वास्तविकता को देखता है। प्लेटो के शासन प्रणाली विवेकशील एवं अधिनायकवाद कहलाती है। आगे देखते हैं दोस्तों प्लेटो का न्याय सिद्धांत। प्लेटो के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपना अपना हक दिलाना ही न्याय है, यानी कि हर कोई को उसका हक मिलना चाहिए, यही न्याय है। प्लेटो के अनुसार न्याय सिद्धांत व्यक्ति की आत्मा का गुण है। प्लेटो प्रथमतः तत्कालीन यूनानी समाज में, में प्रचलित न्याय सिद्धांत का खंडन करता है, जिसका प्रतिपादन सोफिस्ट पोलीमार्कस और थ्रेसीमेकस एवं ग्लूकोन ने किया था। प्लेटो ने संवाद शैली में रिपब्लिक, संवाद शैली में जैसे कि इनकी पूरी रचना जो है संवाद शैली में लिखी गई है, तो रिपब्लिक में लिखते हुए न्याय की सोफिस्ट धारणा का पूर्णतः खंडन किया है। बार्कर के अनुसार प्लेटो ने व्यक्तिवादी, अनुवादी, भौतिकवादी न्याय की मान्यता का पूर्णतः खंडन किया है। सोफिस्ट विचारता मूलतः भौतिकवादी एवं उपयोगितावादी थे। सोफिस्ट विचारकों में कैफिलॉस के अनुसार सत्य बोलना व ऋण चुकाना ही न्याय है। प्लेटो ने इस मान्यता का खंडन किया तथा प्लेटो के अनुसार सत्य का पूर्ण ज्ञान परंपराओं और प्रथाओं से प्राप्त नहीं होता है, लेकिन प्रत्येक परिस्थितियों में सत्य बोलना न्यायपूर्ण नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों कि सोफिस्ट विचारधारा के अनुसार कैलीफोकस के अनुसार सत्य बोलना व ऋण चुकाना ही न्याय नहीं है। प्लेटो ने इस मान्यता का खंडन करते हुए कहा कि प्लेटो सत्य का पूर्ण ज्ञान और परंपराओं और प्रथाओं से प्राप्त नहीं होता है, लेकिन प्रत्येक परिस्थिति में सत्य बोलना न्यायपूर्ण नहीं होता है, इन्होंने कहा। आगे देखते हैं दोस्तों पोलीमार्कर को पोलीमार्कस के अनुसार शत्रु के साथ शत्रुता एवं मित्र के साथ मित्रता ही न्याय है। प्लेटो के अनुसार न्याय जो है, न्याय की संकल्पना व्यक्तिवादी चिंतन पर आधारित है, जिसमें व्यक्ति अपने स्वार्थ के आधार पर कार्य करते हैं। प्लेटो के अनुसार स्वार्थ के आधार पर कार्य करना न्याय नहीं है, जबकि अपने नैतिक दायित्व का पालन करना ही न्याय है। तो ये सब चीज़ों को थोड़ा ध्यान में रखना दोस्तों कि जो स्वार्थ के आधार पर कार्य करना न्याय नहीं है, बल्कि नैतिकता के आधार पर नैतिक दायित्व का पालन करना ही न्याय है। ये प्लेटो के स्टेटमेंट है न्याय के संबंध में। थ्रीसीमेकस ने न्याय के अमूलवादी धारणा प्रस्तुत करते हुए कहा कि शक्तिशाली व्यक्ति का एक ही न्याय है, शक्तिशाली व्यक्ति का हित ही न्याय है, यानी खुद जो जो हित जो अपना अपने अंदर जो चाहता है वही उसका न्याय है। अतः शासकों को स्वार्थ और भलाई ही न्याय है, जबकि प्लेटो के अनुसार समूचे समाज की भलाई ही न्याय है, किसी व्यक्ति विशेष व वर्ग मात्र की न्याय नहीं है।
तो थ्रीसीमेकस जो कहते हैं दोस्तों, थ्रीपिकस ने कि जो शक्ति के हित है, मतलब जिसके हित की, मतलब शक्तिशाली व्यक्ति का खुद का हित ही न्याय है। और यहाँ बोलते हैं प्लेटो जो बोलते हैं कि समूचे समाज की भलाई ही न्याय है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा ये सब चीज़ों को। प्लेटो के अनुसार शक्तिशाली व्यक्ति के बजाय न्यायपूर्ण व्यक्ति का महत्व ज़्यादा है तथा एक अन्यायी व्यक्ति से व्यक्ति के बजाय एक प्रसन्न व्यक्ति का महत्व ज़्यादा है। यहाँ पर देखिए प्लेटो बोलते हैं कि जो न्यायपूर्ण व्यक्ति है उसका महत्व ज़्यादा है किससे, तो एक शक्तिशाली व्यक्ति से। उसी प्रकार एक अन्यायी व्यक्ति के बजाय एक प्रसन्न व्यक्ति का महत्व ज़्यादा है। जो एक अन्यायकर्ता व्यक्ति है उसे एक प्रसन्न व्यक्ति का न्याय बहुत अच्छा है। ग्लूकोन के अनुसार न्याय जो है मनुष्यों के परस्पर समझौते का परिणाम है। उनके अनुसार न्याय असस्य अशक्त व्यक्तियों की आवश्यकता है। ग्लूकोन के मान्यता हॉब्स के समान प्रतीत होती है। तो सबकी अपना अपना राय है दोस्तों, लेकिन हम लोग को अभी देख प्लेटो जो है उसके कंपैरिजन करके बताया गया तो उसको विशेष ध्यान देना है। प्लेटो ने इस मान्यता का भी खंडन करते हुए कहा कि न्याय बाह्य नहीं बल्कि आंतरिक होता है, यह कृत्रिम रूप में निर्मित नहीं हो सकता है, जबकि यह मानव आत्मा की शर्त है जिसका निर्माण शिक्षा के द्वारा ही संभव है। तो प्लेटो का कहना बिल्कुल सही है दोस्तों यहाँ पर कि जो न्याय है वो बाह्य नहीं है बल्कि आंतरिक होता है, यह कृत्रिम रूप में निर्मित नहीं हो सकता है, यह मानव की आत्मा की शर्त है जिसका निर्माण शिक्षा के द्वारा ही संभव है। न्याय के दो पहलू होते हैं, पहला हो जाएगा व्यक्तिगत स्तर पर और दूसरा हो जाएगा सामाजिक स्तर पर। और व्यक्ति के स्तर पर न्याय आत्मा के तीनों गुणों में सामंजस्य ही न्याय है। साहस, वासना और विवेक के द्वारा निर्देशित होते हैं। मतलब अपने आप पर न्याय करना है तो तीनों चीज़ों का, तीन गुणों का सामंजस्य होना चाहिए, साहस, वासना और विवेक, ये प्लेटो कहते हैं। आगे बोलते हैं कि सामाजिक स्तर पर न्याय समाज के तीनों वर्गों के द्वारा अपने कर्तव्य का निष्पादन करना एवं दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप न करना। ते तीनों वर्ग जो थे शासक और सा, पहला हो गया शासक और दूसरा हो गया रक्षक और तीसरा हो गया तृष्णा यानी उत्पादक। ये तीनों वर्ग अपने काम को और निष्पादन पूर्वक मतलब बोलना चाहिए निस्वार्थ भाव से करते हैं और दूसरों के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, वही न्याय है। प्लेटो के विचार की केंद्रीय रचना द रिपब्लिक रिपब्लिक है, जिसका उपशीर्षक न्याय से संबंधित है। प्लेटो का न्याय जो है कर्तव्य पर आधारित है, जबकि आधुनिक जो न्याय है, आधुनिक न्याय की संकल्पना जो अधिकारों पर आधारित है। प्लेटो के न्याय का उद्देश्य समाज के तीन वर्गों में सामंजस्य स्थापित करना है, जबकि आधुनिक न्याय व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा पर आधारित है। और जो आधुनिक न्याय है दोस्तों, व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा पर आधारित है। प्लेटो का जो न्याय है नैतिकता से परिचालित है, जबकि आधुनिक न्याय जो है विधि के द्वारा परिचालित होती है। तो सही बात है, जो आज का जो न्याय है वो कानून के आधार पर होती है और प्लेटो की जो न्याय है वो नैतिकता पर है। प्लेटो के विचार में स्वतंत्रता, समानता, या अधिकार की कोई संकल्पना नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कोई संकल्पना नहीं की गई है। प्लेटो द्वारा रिपब्लिक में बनाया गया सरकार के विभिन्न रूप, तो सरकार के इन्होंने रूप बनाए हैं अभिजात तंत्र, सैनिक तंत्र, धनिक तंत्र, प्रजातंत्र और निरंकुश तंत्र। ये पांच तंत्र बताए हैं। तो अब चलिए जानते हैं दोस्तों आगे शासन प्रणाली। प्लेटो के द्वारा शासन प्रणाली कैसे था। प्लेटो ने लोकतांत्रिक शासन प्रणाली का को शासन का भ्रष्ट रूप माना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि जो शासन प्रणाली को इन्होंने भ्रष्ट रूप माना है, किस शासन प्रणाली को, तो लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को। उनके अनुसार राजतंत्रीय शासन प्रणाली सर्वश्रेष्ठ है। प्लेटो के अनुसार शासन एक कला है। उसने दार्शनिक राजा का समर्थन किया है। सेबाइन ने प्लेटो को दार्शनिक राजा को प्रबुद्ध अधिनायकवाद कहा है। यहाँ पर देख सकते हो जो सेवाइन ने है उसका खंडन करते हुए प्लेटो को दार्शनिक राजा का प्रबुद्ध अधिनायकवाद कहा है। विधि, प्लेटो के अनुसार दार्शनिक राजा का विवेक किसी भी विधि या अध्यादेश से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। प्लेटो ने विधि को अज्ञान माना है उनके तथा उसने गुफा में उपमा का प्रयोग करते हुए कहा कि जो व्यक्ति गुफा में रहता है वह आग के प्रकाश को ही वास्तविक प्रकाश मानने लगता है, जबकि वास्तविक प्रकाश तो सूर्य का प्रकाश है। इसलिए प्लेटो ने परंपरा, प्रथा एवं विधि को सभी को अज्ञान माना है। उन्होंने देखिए दोस्तों कि किस तरह से उन्हें इस चीज़ों का खंडन कहा है कि जो व्यक्ति गुफा में रह के वहाँ पर प्रकाश जलाता है उसको ही वास्तविक प्रकाश मानता है, लेकिन वास्तविक प्रकाश तो वो नहीं है, वो बाहर निकलता है तब उसको पता चलता है सूर्य ही वास्तविक प्रकाश है। इसलिए विधि, कानून और परंपरा जो है एक छोटे रूप में उसे बाहर निकल के देखिए। प्लेटो ने अपनी बात की रचना द स्टेटमेंट में तथा दो में विधि के महत्व को स्वीकार कर लिया, लेकिन प्लेटो ने अपनी सबसे महत्वपूर्ण रचना द रिपब्लिक में विधि और दंड को उल्लेख नहीं किया। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि उन्होंने द स्टेटमेंट और दो लोज में विधि की संकल्पना को स्वीकार करता है, लेकिन उसकी सबसे जो प्रसिद्ध रचना है द रिपब्लिक, उसमें इसको उल्लेख नहीं किया है इस विषय में। प्लेटो ने द रिपब्लिक में विधि के बजाय शिक्षा पर बल दिया है तथा दंड के बजाय साम्यवाद पर महत्वपूर्ण बल दिया है। प्लेटो के विचार में राज्य एक समाज में कोई अंतर नहीं है, नहीं किया गया है, इसलिए प्लेटो ने, प्लेटो के विचार में संप्रभुता का विचार नहीं है। तो प्लेटो अगर देखें दोस्तों तो राज्य और समाज में कोई अंतर नहीं किया है, इसलिए प्लेटो के विचार में संप्रभुता का विचार नहीं है। आगे देखते हैं दोस्तों शिक्षा का सिद्धांत।
बार्कर ने प्लेटो को शिक्षा प्रणाली उसके न्याय सिद्धांत पर तार्किक प्रणाली है। रूसो ने द रिपब्लिक को शिक्षा का लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ माना है। और जो रूसो थे वो बोलते हैं कि जो द रिपब्लिक जो प्लेटो द्वारा लिखा गया है वो शिक्षा पर लिखा गया सबसे सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। बार्कर के अनुसार द रिपब्लिक मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन के विवेचन का प्रयास है, यह केवल शिक्षा, मनोविज्ञान, दर्शन पर रचना नहीं है। तो यहाँ पर देखें बार्कर बोलते हैं कि रिपब्लिक जो है मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन का विवेचन का प्रयास है, यह केवल शिक्षा और मनोविज्ञान के दर्शन की रचना नहीं है। प्लेटो ने शिक्षा का उद्देश्य बताते हुए कहा कि अज्ञान से ज्ञान तथा अंधकार से प्रकाश की ओर यात्रा ही शिक्षा है। तो यहाँ पर सही है दोस्तों, अज्ञान से ज्ञान और अंधकार से प्रकाश की ओर जो यात्रा है वही शिक्षा है। शिक्षा का उद्देश्य विचार एवं आत्मा का ज्ञान प्राप्त करना है। शिक्षा के चरण, तो शिक्षा के इन्होंने तीन चरण में बाना बांटा है दोस्तों। चलिए तीनों चरणों को देखते हैं। प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा जो होगी दस वर्ष से बीस वर्ष तक की होगी तथा इसमें संगीत एवं व्यायाम की शिक्षा विषय वस्तु होंगे। द्वितीय शिक्षा, द्वितीय चरण की जो शिक्षा होगी बीस से तीस वर्ष के बीच होगी, जिसमें गणित, ज्योतिषी एवं जो ज्यामिति की शिक्षा दी जाएगी। तो पहले में होगा दोस्तों संगीत और व्यायाम की शिक्षा, इसमें जो पास होंगे उसको फिर गणित, ज्योतिषी और ज्यामिति की शिक्षा दी जाएगी। इसके बाद है दोस्तों शिक्षा का तृतीय चरण, ये तीस से पैंतीस वर्ष का होगा, जिसमें दर्शन शास्त्र की शिक्षा दी जाएगी। कार्य का विभाजन एवं विशेषीकरण, तो इसको भी देख लेते हैं दोस्तों कि कौन से शिक्षा में कौन से श्रेणी में किसको रखा जाएगा। जो शिक्षा के प्रथम चरण में सफलता होंगे उसे उत्पादन का कार्य सौंपा जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो प्रथम चरण में असफल हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं, उसको उत्पादन का कार्य सौंपा जाएगा। जो शिक्षा के द्वितीय चरण में असफल होता है उसे सैनिक कार्य को सौंपा जाएगा और जो दूसरा में फेल हो जाएगा उसको सैनिक कार्य दिया जाएगा। और जो शिक्षा के सभी चरणों में सफल होगा वही दार्शनिक राजा होगा, जिसको पैंतीस वर्ष की शिक्षा के बाद उसे पंद्रह वर्ष प्रशिक्षण दार्शनिक रूप में दार्शनिक राजा को दिया जाएगा। तो यहाँ पर पैंतीस वर्ष पूरा करने के बाद वो पंद्रह साल सामूहिक जीवन जिएगा, लोगों में रहेगा, विचार देखेगा उनकी, वहाँ से कुछ सीखेगा, इसके बाद वो राजा बनेगा, यानी कि पचास वर्ष उसको कंप्लीट करने पड़ेंगे। शिक्षा के द्वारा सभी के कार्यों का विभाजन होगा, जिसमें सभी अपने कार्यों में विशेषज्ञ होंगे, जिसमें समूचे समाज का भला होगा। प्लेटो के राज्य को मूलतः एक विश्वविद्यालय कहा गया है, जो शिक्षा प्रदान करने की संस्था है। तो देखें तो प्लेटो की अगर राज्य को मूलतः एक विश्वविद्यालय कहा गया है, जो शिक्षा प्राप्त करने की एक संस्था है, तो इस टाइप से तो लग रहा है कि अभी शिक्षा की व्यवस्था है कि बीस से तीस, फिर तीस से चालीस, मतलब दस से बीस, बीस से तीस और तीस से पैंतीस और पैंतीस के बाद पंद्रह साल वो दार्शनिक जीवन जिएगा। इसके बाद देखिए दोस्तों साम्यवाद।
प्लेटो का प्रसिद्ध कथन है कि यूनानी नगर राज्य छोटे छोटे नगर राज्य थे, लेकिन इनकी भी विभाजन दो प्रकार के नगर राज्यों में था। पहला हो गया अमीरों का राज्य, दूसरा हो जाएगा दोस्तों गरीबों का राज्य। जो प्लेटो बताए थे कि जो छोटे छोटे नगर राज्य हैं तो वहाँ पर दो राज्य हैं, एक पहला हो गया अमीरों का राज्य और दूसरा हो जाएगा दोस्तों गरीबों का राज्य। प्लेटो के साम्यवाद का उद्देश्य शासक वर्ग को संपत्ति और परिवार के मोह से मुक्त करना, मुक्त रखना था। तो यहाँ पर देखें जो प्लेटो का जो साम्यवाद का उद्देश्य है, ये शासक वर्ग के संपत्ति और परिवार के मोह से मुक्त रखना था। मतलब वो शासक जो शासन राजा होंगे उसको संपत्ति से और परिवार से दोनों से मुक्त रखा जाएगा, जिससे वह अपने उद्देश्य को बिना किसी बाधा को पूरा कर सके। प्लेटो ने स्पार्टा के अनुभवों से परिवार एवं संपत्ति के साम्यवाद का सिद्धांत दिया। प्लेटो के अनुसार दार्शनिक राजा सैनिकों को अपनी निजी संपत्ति रखने का अधिकार नहीं होगा। तो यहाँ पर देखें जो सैनिक होंगे उनको भी निजी संपत्ति रखने का अधिकार नहीं होगा। इन वर्गों को अपनी पत्नियों को भी रखने का अधिकार नहीं होगा, अतः इनका परिवार जो है परिवार नहीं होगा। और जो सम, जो सैनिक होंगे वो क्या करेंगे, इनकी पत्नियों को, इनको अपने पत्नी का भी रखने का अधिकार नहीं होगा और इनका जो परिवार बोलते हैं अपना खुद का परिवार वो नहीं होगा। आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद में निम्नलिखित अंतर है। तो यहाँ पर अगर परिवार की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जब जो परिवार होंगे वो सामूहिक होगा और किसी को ये पता नहीं चलेगा कि बच्चा किसका है। तो इसको और डिटेल के साथ पढ़ना होगा दोस्तों, तो इसको पढ़िएगा। बकर जो मुख्य मुख्य बिंदु हैं जहाँ से प्रश्न बनते हैं उसको देख रहे हैं। आगे हो जाएगा दोस्तों प्लेटो का साम्यवाद और दूसरा हो जाएगा आधुनिक साम्यवाद। तो एक हो गया प्लेटो। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों प्लेटो का साम्यवाद में कहता है यह पूरे समाज पर लागू नहीं होता है, और जो आधुनिक साम्यवाद है यह पूरे समाज पर एक साथ लागू होता है। यह पूरे समाज को सशक्त बनाता है प्लेटो को जो साम्यवाद है वो, तथा यह वर्गविहीन, राज्यविहीन और समाज की संकल्पना करता है आधुनिक साम्यवाद। इसके बाद प्लेटो के साम्यवाद देखें तो यह नैतिक साम्यवाद की कल्पना पर आधारित है, जबकि आधुनिक साम्यवाद जो है यह आर्थिक साम्यवाद की समर्थन करता है। मैक्सी ने प्लेटो को पहला, देखिए अगर देखें तो मैक्सी ने प्लेटो को पहला कल्पनालोकीय विचारक कहा है। तो ये भी देखिएगा दोस्तों वीवीआई करके याद रखिए कि जो मैक्सी ने प्लेटो को पहला कल्पनालोकीय विचारक कहा है। प्लेटो का सबसे व्यवस्थित राजनीतिक सिद्धांतकार है। प्लेटो देखें तो दोस्तों सबसे व्यवस्थित राजनीतिक सिद्धांतकार है। इसके बाद देखें तो प्लेटो की आलोचना, अब प्लेटो की आलोचना जो कुछ लेखकों द्वारा की गई है उनको भी जान लेते हैं। तो कार्ल पॉपर ने अपनी रचना the open society and its enemies 1945 में प्लेटो के मुक्त समाज का शत्रु कहा है। उन्होंने कहा कि प्लेटो जो है मुक्त समाज का शत्रु है। कार्ल पॉपर के अनुसार प्लेटो, हीगल और मार्क्स मुक्त समाज के शत्रु हैं, इसलिए प्लेटो को सर्वाधिकारवाद का दार्शनिक प्रेरणा कहा जाता है।
मैक्सी ने प्लेटो को अपना कल्पनालोकीय विचारक कहा है। तो इसमें बताया है दोस्तों पहला कल्पनालोकीय विचारक माना है। और हन्ना आर्नेट ने भी प्लेटो को फांसीवाद का दार्शनिक प्रेरक कहा है। तो यहाँ पर देखें तो इसके तीन आलोचक मुख्य रूप से हैं, मैक्सी, हन्ना आर्नेट और आपका एक नाम हो जाता है कार्ल पॉपर। ये तीनों की आलोचना करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों प्लेटो और फांसीवाद। तो कार्ल पॉपर ने प्लेटो को अपना पहला फांसीवाद कहा। तो कार्ल पॉपर जो है इसका आलोचक कहते हुए कहा कि प्लेटो को पहला फांसीवाद कहा और प्लेटो को प्लेटो और फांसीवाद में कोई समानताएं और असमानताएं हैं। और उन्होंने बताया कि प्लेटो और फांसीवाद में कई समानताएं और असमानताएं हैं और क्या समानताएं हैं और क्या असमानताएं हैं उसको भी देखते हैं। तो पहले समानताएं देखते हैं। प्लेटो और फांसीवाद दोनों राज्य को नैतिक एवं सर्वशक्तिमान संस्था मानते हैं। जैसे कि जानते हैं फांसीवाद बोलते हैं कि राज्य से बाहर कुछ भी नहीं, राज्य ही सर्वोपरि है, मतलब राष्ट्र से बाहर कुछ भी नहीं है और राष्ट्र में ही जीना है और राष्ट्र के लिए ही मरना है। तो फांसीवादी विचारधारा तो वही बोलते हैं कि नैतिक व सर्वशक्तिमान संस्था मानते हैं किसको, राज्य को। दोनों का यह मानना है कि राज्य ही व्यक्ति की सबसे बेहतर भलाई कर सकता है। कौन कौन दोनों का मानना है दोस्तों, प्लेटो और फांसीवाद को। तो फांसीवादी राज्य में विधि और संविधान पर कोई प्रतिबंध नहीं है। प्लेटो ने भी स्पष्ट कहा कि दार्शनिक राजा का विवेक किसी भी विवेक और अध्यादेश से महत्वपूर्ण होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों फांसीवाद जो बोलता है फांसीवाद राज्य में विधि और संविधान पर कोई प्रतिबंध नहीं है। प्लेटो ने भी यह स्पष्ट कहा कि दार्शनिक राजा का किसी भी विवेक और अध्यादेश से महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पर दोनों महत्व देख रहे हैं तो समानताएं हैं। प्लेटो और फांसीवाद विचारधारा लोकतंत्र का घोर विरोध करते हैं। ये दोनों जो हैं वो लोकतंत्र का घोर विरोध करते हैं। प्लेटो के विचार में स्वतंत्रता, अधिकार व समानता की संकल्पना विद्यमान नहीं है। फांसीवाद भी यही मानते हैं। प्लेटो के आदर्श राज्य में शिक्षा व साहित्य पर नियंत्रण किया जाएगा। फांसीवाद राज्य में भी नियंत्रण करते हैं। इसके बाद असमानताएं देखते हैं। प्लेटो के अनुसार विवेक व्यक्ति का सबसे महत्वपूर्ण गुण है तथा विवेकशील व्यक्ति ही राजा हो सकता है। तो यहाँ पर देखें तो प्लेटो बोलता है कि विवेक जो है व्यक्ति का सबसे महत्वपूर्ण गुण है और विवेकशील व्यक्ति ही राजा बन सकता है। जबकि फांसीवादी व्यक्ति को भावुक प्राणी मानते हैं और फांसीवादी यहाँ पर बोलता है कि व्यक्ति है वो भावुक प्राणी है। अगले पॉइंट में देखते हैं दोस्तों, दार्शनिक राजा का शासक विवेक, सत्य और न्याय पर आधारित है, जबकि फांसीवादी शासन में धूर्तता, फरेब और चालाकी के द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोनों में यहाँ भिन्नताएं दिख रही। एक बोलता है कि सत्य न्याय पर आधारित होगी और दूसरा बोलता है कि धूर्तता और फरेब पर आधारित होगी। प्लेटो के विचारों में स्वतंत्रता और समानता अंतर्निहित है, जबकि फांसीवादी विचारधारा स्वतंत्रता और समानता को बिल्कुल नहीं मानते हैं।
आगे देखिए दोस्तों, तो प्लेटो ने महिलाओं को भी सरकार वर्ग में शामिल किया है, जबकि फांसीवाद महिलाओं को और बच्चा पैदा करने की मशीन मानते हैं। इसी प्रकार देखें तो प्लेटो के विचारों में उग्र राष्ट्रीयता बिल्कुल नहीं है, जबकि फांसीवादी उग्र राष्ट्रीयता के धुर समर्थक हैं, यानी उग्र राष्ट्रीयता के बहुत बड़े समर्थक हैं, जबकि प्लेटो ऐसा नहीं करते हैं। प्लेटो ने एक आदर्श राज्य की कल्पना की तथा उसका सैद्धांतिक विश्लेषण किया, जबकि फांसीवादी मूलतः एक अवसरवादी विचारधारा है। निष्कर्ष देखते हैं दोस्तों, प्लेटो की फांसीवादी से समानताएं तो संयोगिक है, जबकि प्लेटो का जो अगर दर्शन देखें तो प्लेटो का दर्शन सत्य, विवेक और न्याय और सौंदर्य का पर्याप्त है, जबकि फांसीवादी विचारधारा हिंसा, अस्तेय, चालाकी व धूर्तता का दूसरा नाम है। अतः प्लेटो और फा, फांसीवाद दोनों विपरीत है, दोनों में कोई समानता नहीं है। प्लेटो के संबंध में लिखी गई श्रेष्ठ रचनाएं, तो इसके संबंध में जो जो रचनाएं लिखी हैं उसको भी देख लेते हैं दोस्तों। तो अर्नेस्ट बार्कर, एक ग्रीक राजनीतिक सिद्धांत प्लेटो एवं उसके पूर्ववर्ती, तो ये लिखे हैं अर्नेस्ट बार्कर ने। इसके बाद अर्नेस्ट बार्कर ने लिखे हैं प्लेटो एवं अरस्तु के राजनीतिक विचार। इसके बाद होता है Bernard Bosanquet, a companion of Plato Republics. इसके बाद देखें R L Nettleship, R L Nettleship लिखते हैं lecture on Republic of Plato. तो ये इनकी रचना है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, और अगला टॉपिक हम जो होगा प्लेटो के बाद अरस्तु, इसके बाद दो तलवारों का सिद्धांत, तो बारी बारी से लेके आएंगे। और आप मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। अच्छा लगता है तो अपने दोस्त को ज़रूर भेजिए। और मुख्य मुख्य टॉपिक है दोस्तों, मुख्य मुख्य बिंदुएं हैं। अगर आप पूरा डिटेल के साथ पढ़े हैं तो मुख्य बिंदुओं को पढ़ेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। Thank you देखने के लिए। जय हिंद।